पिछले कई दिनों से लगतार मामलों में गिरावट देखने को मिल रही है इस बीच कोरोना ठीका करन अभियान भी तेजी से चल रहा है पिछले 24 घंटे में कोरोना के दैनिक बामलों में भी गिरावट दर्श की गई देश भर में कोरोना के 44,877 ने मामले दर्श किये गए जो एक दिन पहले 45,407 थे देश में वर्तमान में आक्टिव केस 5,37,045 यह वहीं रिकवरी रेट वर्तमान में 97,55 प्रतिशत है देश के इतिहास में अब तक के सबसे बड़े बैंक फ्रॉड केस में CBI ने देश की जानिमाने शिप कंपनी के खिलाफ मुकादमा दर्श किया है भारत की बड़ी नीजी शिपिंग कंपनीयों में से एक ABG शिपियार्ड लिमिटेड पर 28 बैंकों से कतित तौर पर 22,842 करोर रुपे की धोखाधरी करने का आरोप है रिपोर्ट के मताबिक देश में बैंक धोखाधरी का ये अब तक की सबसे बड़ी धोखाधरी है कॉंग्रेस सांसद परणीत और श्रनिवार को भाचपा की एक बैठक में शामिल हुई और पंजाब बिधान सभा चिनाप भी अपने पती क्याप्टर अमरंदर सिंग के लिए वोट मांगा पिछरे साल कॉंग्रेस आला कमान दौारा पंजाब कॉंग्रेस प्रमुख नवजोथ सिंग सिध्धू के साथ करवे जगरे के बाद मुख्यमंतरी पत से हटाई जाने के बाद अमरंदर सिंग देप्ती पार्टी पंजाब लोग कॉंग्रेस पी एलसी बनाई थी औल इंडिया मजरी से इतिहादुल मुजर्वीन के प्रमुख और लोकसभासांसत असुवदीन ओवेसी का कहना है कि एक दिन हिजाब पहने वाली लड़की भारत की प्रधान मंत्री बनेगी उनका ये बयान करनाटक में जारी हिजाब विवाद के बीच आया है आपको बता दे कि उडप्पी के एक सरकारी कॉलेज में मुसलिम छात्रों के एक समूँ को हिजाब पहने के कारण उनकी क्लास में प्रवेश करने से रोक दिया गया था रास्ट्रिय लोक दल रालोद के प्रमुख जैंत चौधरी ने रविवार को असम के मुख्यमंत्री हिमंत विस्वा सर्मा पर कॉंग्रस ने तराहल गांधी के खिलाफ उनकी विवादा स्पट पड़ी को लेकर दिशाना सा था चौधरी ने कहा कि असम के सीम ने अभधर भाषा का इस्तमाल किया और कहा कि भाच्पा नेताओं को समय से में पर दादून या टेहनी से मूद होना चाहिए आम आद्मी पार्टी ने भारती जंता पार्टी के नेता मंजिंदर सिंग सिर्सा के खिलाफ के इस दर्श कराया है शरिवार को पार्टी ने पोल पैनल और पुलीस के सामने मंजुंदर सिंग सिर्सा के खिलाब जूठी जानकारी फैलानी के मामने में शुकायत दर्श कराई आमाद्मी पार्टी के पंजाब यूनित ने कहा है कि सिर्सा ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक न्यू स्टोरी शेर की जिसमें दावा किया गया था कि पंजाब में आपकी सरकार बनने के बाद 10 साल पुरानी गाडियों को सड़क पर अनुमती नहीं दी जाएगी यह एक ग कर डाली है तमिलाडो विधानसभा के विशेश सेश सत्र में स्टालन ने विधेयक पेश करते वे कहा कि राजसरकार के कामकाज में केंद्र सरकार के हस्तशेप को रोकने के लिए समविधान में संशोधन किया जाना चाहिए बीती आठ फरवरी को मुख्यमंत्री ने विधा इस लोगों को गिरफतार किया गया चार महीने तक चले अभियान के दौरान बेहद हाई प्रोफाइल लोगों को गिरफतार किया गया है इनमें एक NCB कॉंस्टेबल एक युवा महिला फिनांशिल इनालिस्ट और एक आर्मी अफसर का बेटा शामिल है पशिमंगाल में TMC के अंदर जारी अंद्रूनी कलह पर शरिवार को विस्तार से मन्थन हुआ CMमता बैनर जी की अगवाई में आपाद बैठक बुलाई गई बैठक के बाद पार्टी की तरफ से पार्टी की उनी सदसिये रास्ट्रिये कारे समीती का गठन किया गया इस कमीटी में अभिशेक बैनर जी को भी शामिल किया गया बतादे की बैनर जी ने दक्षिन कॉलकता के काले घाट में से तपने दफ्तर में पार्टी के वरिष्ट सदस्यों के साथ बैठक की और पार्टी के नई कारे समीती का गठन किया भारत निर्वाचन आयोग ने शनिवार को चुनाव प्रचार के समंध में नई गाइट लाइन जारी की है इसके मताबिक पदियात्रा पर लगी रोख हटा दी गई है प्रचार के समय भी दो घंटे तक बढ़ा दिये गया है राजनतिक दल और उमिद्वार सभी मौजुदा निर्देशों का पालन करते वे सुबह 6 बजे से राद 10 बजी तक प्रचार कर सकते है उत्रप्रदेश विधान सबाद चुनाव में पहले चुरण में 12.08 प्रतुषित मतदान होने के बाद दूसरे चुरण में 9 जिलो की प्रतियाशी घर-घर समपर कर इसको बढ़ाने के प्रयास पलगे है चुनाव में दूसरे चरण के लिए शरिवार को शाम 6 बजे से प्रचार थामने के बाद रविवार सुबह से प्रतियाशी घर-घर जाकर दस्तक दे रहे है कि एस जेशंकर दोनों देश के बीस दूइपक्षिय संबंधों को मजबूत करने के उदेश से रविवार को फिलिपिन्स की तीन दिवसीय यादरा पर जाएंगे केस यातरा के दौरान विदेश मंत्री दोनों देश के छेतरी और अंतराश्य मुद्धों पर चर्चा करेंगे उनका ये दौरा 13-15 फरवरी तक चलेगा असम में मुखी मंत्री हिमंत बिस्वसर्मा ने एक महतपुण निरदेश जारी कर दिया है सीम ने शनिवार शाम गुहार्टी के स्ट्रिमंत शंकरदेव कलाशेतर में उन सभी सम्मंधित अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठे की जिने बसुंधरा मिशन के कारियानवियन का काम सौपा गया था सभी राज्य एजन्सियों को इस साल दसमाई की निरधारित समय सीमा दे दी है साथी सीम ने कहा है कि इस तारीक से पहले मिशन बसुंधरा के सभी आविदिनों को पूरा करे और अपने लक्षित तै करे और इस मिशन को सफल बनाए देश में महिला सवशक्तिकरन की तरफ से एक नया कदम संसत की तरफ से बढ़ाया जा रहा है दरसल संसत की एक समीती ने प्रतेक जिले में एक थाना की गठन पर जोर दिया है जिसमें केवल महिला कर्मी हो साथी ने चुनौती पुर्ण काम देने की सलाह दी है समीती ने कहा है कि पुलीस बल में महिलाओं की भागिदारी से 10.3 प्रतेशत है जो बहुत ही कम है समीती की तरफ से सुझाब दिया गया है कि देश के हर जिले में कम से कम एक पूर्ण रूप से महिला थाना स्थापित किये जाने की जरूरत है भारत ने देश के सेक्शनिक संसानों में ड्रेस कोड के मुद्धे पर कुछ देश की बयानबाजी पर सक्थ नाराजगी जोताई है भारत ने सपश्ट कहा है कि उसके आंतरिक मसलों पर किसी दूसरे देश की टिपणियों को बरदाश नहीं किया जाएगा हजाब विवाद पर अमेरिका और पाकिस्तान ने टिपणि की थी विदेश मंतराले के प्रवक्ता अरिंदम बाक्ची ने कहा कि जो लोग भारत को अच्छी तरह से जानते हैं उन्हें इन वास्तविक्ताओं को समझना चाहिए कश्मीर को लेकर विदेशी कंपनियों की पाकिस्तानी फ्रेंचाइजी की तरफ से किये गया विवादिट ट्वीट के विरोध में शनिवार को गुजरात में प्रदर्शिन किया गया इसको देखते वे बहुरास्ट्रिय है कंपनियों के स्टोर को आननफानन में बंद करना पड़ा हुंड़ाई मोटर किया मोटर जॉमिनोज पीजा पीजा हाट और के एफसी समित कई विदेशी कंपनियों की पाकिस्तान स्रित फ्रेंचाइजी आवित्रकों की तरफ से पाच फरवरी को कश्मीर को लेकर विवादिट ट्वीट किया गया था नए साल में हर पाचवे दिन भारत में एक यूनिकॉर्ण कंपनी तयार हो रही है यूनिकॉर्ण क्लब में एक अरब डॉलर यानि वरतमान भाव पर करीब 75 करूर रुपे मुले की कंपनी को शामल किया जाता है नए साल के गत 40 दुरों में देश की आठ स्टार्टप कंपनिया यूनिकॉर्ण क्लब में शामल हो चुकी है हाली में लोजिस्टिक सर्विस से जुड़ी कंपनी एक्स्प्रेस बीज ने नए साल की आठवी यूनिकॉर्ण कंपनी बनने में काव्यावी हासिल की है भारत में अब तक 89 स्टार्टप कंपनिया यूनिकॉर्ण क्लब में शामल हो चुकी है भारत में पिट्रोल के दाम किसी से छिपे नहीं है और अब कई टू वीलर कंपनी और कई स्टार्टप बहतर ड्राविंग रेंज के साथ एक से बढ़कर एक इलेक्ट्रिक स्कूटर पेश कर रहे हैं जो महतर ड्राविंग रेंज के साथ आकरशक लुग भी देते हैं इसी के चलते बीते साल 2020 में टू वीलर बाजार में इलेक्ट्रिक टू वीलर मार्केट में सेल में बढ़ोतरी नजर आई कुल एक दिशमलब चार तीन लाग यूनिट्स की सेल की गई फेडरेशन आफ आटो मोबिल डिलर्स असोसियेशन की जानकारी के मताबिक बीते साल 425 प्रतुष्षित की बढ़ोतरी दर्च की गई है वितवर्ष 2021 बाइस के लिए कर्मचारी भविशुनीधी जमाग पर बयाज जरे अगले महीने तै की जाएंगी कर्मचारी भविशुनीधी संगठन के दिरण लेने वाली संसान केंद्री अन्यासी बोड की बैठक अगले महीने होने जा रही है जिसमें चालो बितवर्ष के कि ब्याज जरेत्य करने का प्रस्ताफ पहले से बनाय गया है हमाथुर परदेश में एक बार फ़िर से मौसम का मुझाज बिगणने वाला है मौसम विभाग के मुताब एक परदेश में बारिश और बरफबारी का सलसलाश शिरू हो सकता है विभागने 15 और 16 फर्वारी को प्रदेश के पहाड़े इलाकों में बर्फबारी की संभावना जुताई है आसंगे मुखेमंतरी हिमंत बिस्व सर्मा ने इस शेनिवार को एक बार फिर से कॉझ्रस के पुरवरास्टर्य अध्यक्ष राहूल गांधी पर तीक खामला बोला है के नेताओं और उद्योग जगत के कई लोगों ने श्रधांजुरी अर्पित की है पदमिभूशन से सम्मानित राहुल बज़ाज का श्रेनिवार को दिन में धारी बजे पुने सित रूवी हॉल क्लिनिक में निधन हो गया 83 वर्षी राहुल बज़ाज लंबे अरसे से कैंसर से पीडि थे एक बीजी ग्रुप के दो दर्जन से ज्यादा बैंकों के साथ धोखाधरी के मामले पर कॉंग्रस ने भाजपा पर हमला बोला है कॉंग्रस ने रविवार को आरूप लगाते वे कहा कि मोधी सरकार के साथ साल में बैंकों के एन पी ए में बढ़ोतरी हुई कि बैंक धोखाधरी करने वालों के लिए लूट एंड इसके मोधी सरकार की योचना है कॉंग्रस के रंदीप सुर्जेवाला ने ट्वीट को करके इस मामले पर मोधी सरकार को खेरा है जम्यकश्मीर के उप्राजुपाद मनोध सन्हा ने केंदर साशित प्रदेश या किसी अन्यराजु में ड्यूटी के दौरान शहीद हुए जम्यकश्मीर के सेना के जवानों के परिवारों को 25 लाख रुपे मुआवजे की घोशना की है मनोध सन्हा ने करमें सेन्टर में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए कहा कि हमारी सुरक्षा बलो के जवान ने राष्च्ट की शेत्रिय अकंडता की रक्षा करते हुए अपने प्राणों की आहोती दियए और इस निर्ने से शहीदों के प्रती भेद भावपूरद नीती समाप्त हो जाएगी भारती अंतरिक्षन हुसंदान संगठन के 2022 के पहले प्रशेपण अभियान के लिए उल्टी गिंती शुरू हो गई है PSLV C52 के जर्ये धर्टी पर नज़र रखने वाले उपग्रह EOS 4 को कक्षा में भेजने के लिए 25 घंटे की उल्टी गिंती विर अविवार से शुरू हो गई है अंतरिक्ष एजन्सी ने ये जानकारी दी है धुरूव ये उपग्रह प्रशेपण यान अपने 72 चोटे उपग्रह को भी ले जाएगा उत्तर प्रदेश विधान सबाज चुनाव की दूसरे चरण के चुनाव के लिए मैदान में उतरने वाले उमिद्वारों में से 114 आठवी कक्षा तक के पड़े हैं जबकि बारह ने खुद को निरक्षर घोशत कर दिया है चुनाव सुधालों की वकारत करने वाले समुह उत्तर प्रदेश इलेक्षिन वाच और असोसियेशन फॉर डिमोक्राटिक रिफॉर्म्स की रिपोर्ट में कहा गया है कि 102 उमिद्वार सनातक को तर है जबकि पी एच्टी करने वाले 6 प्रत्याशी भी मुख्यमंत्री हिमंतमि सविसरमा और की तरफ से पूर्फःधार मंत्री राजीव गांधि और कॉंगर्स के पूरव एख्ष राहुल कांधि पर की गई विवाद टिपणी पर विवाद बढ़ता जारा है राहुल कांधि पर नीजी हमले को लेकर अमिठ शाह पंजाब में एंडिये गठवंधन के लिए प्रचार करते देखे गया, अमिठ शाह पट्याला, लुधियाना और अमिठ सर्में गठवंधन प्रत्याशियों के लिए वोट मांगते देखे गया, मेले जानकारी के नसार ये लुधियाना में दोपहर 12 बच के 15 मिनट पर जनता के बीच अपनी बात रखने पहुचे थे और वोट देने की अपील करते देखे गए वहीं दोपहर 1 बच के 45 मिनट पर शाह पटियाला पहुचे जहां पर जनसभा को संबोधित उन्हाने की और उसके बाद शाम 45 बजे के आसपास शाह अबरित सर पहुचे जहां जनसभा में वो शामिल हुए हिजाब को लेकर चल रहे है विवाद की बीच सुप्रिम कोर्ट में कि याच्छ का दायर करके इंदर सरकार और राजियों को ये निर्देश देरी की मांग की गई है कि वे समानता गरिमा सुनिश्चिता करने के लिए और रास्ट्रिय एकता को बढ़ावा देने के लिए पंजुकृत और राजमानता प्राथ सेक्षिनिक संस्थानों में एक कॉमन ड्रेस को उड़ लागो करे गाजियबाद मेवासी नेखिलोपाद ध्याय द्वारा दाएर याचुका में कहा गया है कि सभी को समानफ सर के प्रावधानों की माध्यम से लोगतंत्र के समाजुक तानेबाने को मजबूत करने के लिए सर्व स्वाल का जबाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके रहे आपका बहुत बहुत धनेवाद आज के सवाल के और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके नुसार देश भर में चल रहे हिजाब बबाद को देखते वे क्या कॉमन ड्रेस को जैसे नियम को लागू कर देना चाहिए या नहीं अपने जबाब में कॉमेंट करके जरूर बता हैं इसके साथ ही आज के लिए पस इतना ही देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बैल आइक कॉन दबाद को